गूड इवनिंग इस्टुएंट्स आज मैं आपको बारभी का इंगलिस का लेशन नमबर वन बताऊंगा हिंदी में लेशन का नाम है एक गर्ल विथे बास्केट और इसके जो राइटर हैं राइटर का नाम है बिलियम सी डगला सबसे पहले मैं आथर के बारे में बताऊंगा लिख के बारे में बताऊंगा जैसा की इस पुष्टक में दिया गया है बिलियम सी डगलाग वाज जज आफ दे सुप्रेम कोर्ट आफ दे उनाइटेड इस्टेट आफ अमेरिका William C. Douglas United State of America के सुप्रीम कोर्ट के जज्ज थे नियादीज थे He traveled widely in different part of the world उन्होंने विश्व के विभिन हिस्सों की यात्राएं की But he liked to travel in Asia लेकिन उन्होंने Asia भ्रमड को Asia की यात्रा को पसंद किया Once in 1950, he visited India एक बार 1950 में उन्होंने भारत भ्रमड किया या भारत की यात्रा की He was a realist and sympathetic and was a lover of self-respect and supporter of labor He was a realist, वह एक एक अथार्सवादी थे Sympathetic, सहनुभूती उन्होंन रविया थाउन का And was a lover of self-respect और आत्मसम्मान को चाहने वाले या आत्मसम्मान को पसंद करने वाले विक्ती थे साथी साथ, supporter of labor, Shrimko के समर्थक भी थे For him to earn one's livelihood by limit of labor was noble and praiseworthy उनके अनुसार, अपनी छम्ता के अनुसार मेहनद करके जीवी को पाजन करना प्रसंसा करने ही होगी चीज थी यदि कोई विक्ती अपने छम्ता के अनुसार प्रसंसार प्रसंसा करके अपना जीवी को पाजन करता है तो वह प्रसंसा का पात्र है ऐसा लिखक के विचार थे His writings covered a wide range of social and political issues and made by sympathy and understanding उनके जो लेक थे उसमें बहुत सी भिनताएं थी समाजिक तर से संबंदित लेक थे राजनीतिक से संबंदित लेक थे मतलब समाजिक मुद्दों पे उन्होंने लिख लिखे और राजनीतिक मुद्दों पे भी लिख लिखे और उन्होंने जो कुछ लिखा उसमें सहानभुती दैलता के साथ दैलता के भाव भी सामिल थे और उसे समझना भी बहुत आसान था अपने लिखों में उन्होंने भारत के प्रती एक बिसेस प्रकार की पसंद एक बिसेस प्रकार की चाहत को दिखाया he had a very soft corner of the refugee girl who refused to expect anything as charity उन्होंने अपने लिख में एक छोटी और खुशूरत स्राड़ाथी लड़की की प्रती अपने मन में इस स्लाइड को मैं फिर से बताऊंगा he had a very soft corner of the refugee girl who refused to expect anything as charity उनके मन में या उनके दिल में एक साड़ाटी लड़की के प्रती बेहती को मलता के भाव थे जिस लड़की ने दान में या चेरिटी में कुछ भी लेने से इनकार कर दिया था इससे वाई इन दे इससे एक गर्ल विथे बास्केट ही वाज रिटे और यही एक कारण है कि उन्होंने इसलिए कुलिखा जिसका नाम है एक गर्ल विथे बास्केट इस ब्यूटिफुल चाइल बॉर्ण इन इसक्वेलर एंड पावर्टी या सुन्दर सी छोटी सी बालिका या बच्ची गंदगी और गेरी में पली थी या पैला हुई थी अनेजुकेटेट इन बोथ ग्रामर एंड मैनल और या बच्ची दोनों ही छेतरों में असक्षित थी चाहे वो पुष्टकी ग्यान हो या फिर समाजी रिती रिवाज या तो तरीके दोनों से ही अनवेगे थी उस चोटी बच्ची ने लेखक को भारत के बिसाल सहरी दैता का एक छोटा सा जहलक दिखाया था अब हम लेशन पर आते हैं उसे घेल लिया वे बच्चे लेखक को अपने पंखे और टोकरिया बेशना चाहते थे लेखक ने कुछ पंखे और टोकरियों को खरीदा एक सुन्दे सी बच्ची जिसके उम्र नौवर्स थी उसने लेखक को पुष्किया दवाया थोड़ा दवाव के साथ थोड़ा बल के साथ दवाया था अपने टोकरि को बेशने के लिए दवाने के कारण था लेखक का ध्यान अपनी तरफ खीचना सीवा जैन अरनेस्ट प्रीडर वह एक अच्छी वक्ता थी उसके कहने में एक ललक थी एक लालसा थी एक मिन्नक थी there were tears in her eyes उसकी आँखों में आसु थे so taking pity on her condition the author put 15 cent into her basket उसकी देनी स्थिथी को देखते हुए लिखक ने दया दिखाते हुए उसकी टोकरी में 15 cent रह दिये as soon as he put the money she raised her team and with all the pride and graciousness of a lady return him his money और जैसी ही लिखक ने उसके टोकरी में 15 cent रखे ठीक वैसे ही उस लड़की ने अपना चेहरा उठाया और बड़े गर्व के साथ गर्मम में उन तरीके से एक भली अवलत की तरह उसके पैसे को लॉटा दिया so the author had no other choice except to buy her basket अब लिखक के पास इसके सिवा कोई चाला नहीं था कि वह उसकी टोकरीयों को खरीद ले when he bought her basket see wiped tears off her eyes and smile जब लिखक ने उसकी टोकरीयों को खरीदा या खरीद लिया तो उस लड़की ने अपने आसों को पोच्छा और मुस्कुराई the behavior of a poor little girl indicated her spirit उस चोटी और गरीब लड़की का जो ब्यवार था उसकी आत्मसों दर्ता को दिखा रहा था उसके ब्यवार उसका ब्यवार या अच्छी तरह से दिखा रहा था कि किसी से कोई चीद ख्री में लेना या बिना किसी वस्तु की बदले में लेना उसके लिए नफरत का कारे है वह नफरत का बिसे समझती है किसी से कोई चीद अकारण लेना बलकि किसी से कोई पैसा अकारण लेना उसी अपनी जीविका पारजन का जीविका का गर्व था जिसमें बिनेसीलता और सभ्यता भी थी Thus the uneducated refugee girl of nine gave the author a glimpse of the war zone of India इस तरह से उस असिक्षित स्रणाड थी लड़की ने जिसकी उम्र नव वर्स थी लिखक को भारत के विशाव सहिर दैता का छोटा सा जलक दिखाया झाल